नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। आंध्र प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश का कहर जारी है। ताजा घटनाक्रम के मुताबिक अनंतपुर जिले में चित्रावती नदी का जलस्तर बढ़ गया है। नदी में दस लोग फंस गए हैं, वो लगातार मदद की गुहार लगा रहे थे। ऐसे में भारतीय वायुसेना के एम आई सत्रह विमान के जरिए इन लोगों को रेस्क्यू किया गया। टीम इंडिया के टी ट्वेंटी कप्तान रोहित शर्मा ने शुक्रवार को न्यूजीलैंड के खिलाफ छत्तीस गेंद पर पचपन रनों की पारी खेली और इस दौरान पांच छक्के ठोके। वहीं रोहित ने चौथे ओवर की चौथी गेंद में एडम मिलने की बॉलिंग पर पुल शॉट खेलकर जैसे ही मैच का पहला छक्का लगाया, वैसे ही एक खास मामले में पाकिस्तान के पूर्व कप्तान शाहिद अफरीदी को पीछे छोड़ने का काम किया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आज देश के तीन सौ बयालीसवें साफ शहरों को सम्मानित किया। इन शहरों को स्वच्छ सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस में स्वच्छ और कचरा मुक्त होने के लिए कुछ स्टार रेटिंग से सम्मानित किया गया। इस बाबत दिल्ली के विज्ञान भवन में सम्मान समारोह का आयोजन किया गया था। भारत ने निवेशकों को उन्हें रखने से रोकने के लिए क्रिप्टो करेंसी के नियमन को सख्त करने की रणनीति बनाई है। हालांकि वार्ता से परिचित दो स्रोतों के मुताबिक सरकार निजी डिजिटल सिक्कों पर पाबंदी लगाने की पहले की योजना का पालन करने की संभावना नहीं है। इसके बजाय केवल वही जिन्हें सरकार द्वारा पूर्व अनुमोदित किया गया है उन्हें सूचीबद्ध किया जा सकता है और एक्सचेंजों पर कारोबार किया जा सकता है। झारखंड में माओवादी नेता प्रशांत बोस और शीला की गिरफ्तारी के विरोध में माओवादियों ने चौबीस घंटे के बंद का आह्वान किया है। प्रशांत बोस और शीला की गिरफ्तारी के विरोध में माओवादियों का झारखंड बंद आज है। बंद के आह्वान के बीच माओवादियों ने चाईबासा में रेल पटरी को ध्वस्त कर दिया, जिससे हावड़ा मुंबई रेल रूट पर ट्रेन परिचालन बाधित हो गया। घटना शुक्रवार शनिवार की रात करीब दो बजे की है। पाकिस्तान में मुस्लिम कट्टरपंथियों को बढ़ावा दे रही इमरान सरकार के लिए धार्मिक कट्टरपंथ अब खतरा बन गया है। इमरान सरकार में सूचना मंत्री फवाद चौधरी ने यह साफ तौर पर मान लिया है कि पाकिस्तान को भारत अमेरिका से नहीं बल्कि धार्मिक कट्टरपंथ से सबसे बड़ा खतरा है। आज सिंघू बॉर्डर पर आगे की रणनीति को लेकर संयुक्त किसान मोर्चा की सुबह साढ़े ग्यारह बजे बैठक होने वाली थी, लेकिन यह बैठक टल गई है। बताया जा रहा है कि यह बैठक कल यानी कि इक्कीस नवंबर को होगी। वहीं संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक कल होगी। संयुक्त किसान मोर्चा के प्रमुख नेताओं की नौ सदस्यीय कमेटी की यह बैठक सिंघू बॉर्डर पर होगी। तीनों केंद्रीय कृषि कानून को निरस्त करने के केंद्र सरकार के ऐलान के बावजूद दिल्ली उत्तर प्रदेश के गाजीपुर बॉर्डर पर प्रदर्शन का नेतृत्व करने वाले किसान नेता राकेश टिकैत ने ट्वीट करके कहा है कि देश में राजशाही नहीं है, टीवी पर सिर्फ घोषणा करने से किसान घर वापस नहीं जाएगा, सरकार को किसानों से बात करनी पड़ेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा तीन कृषि कानूनों की वापसी का ऐलान करने के बाद जहां किसान राहत महसूस कर रहे हैं, वहीं कुछ ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने किसानों के समर्थन में अपने अपने तरीके से बड़े ऐलान कर रखे थे। इन्हीं में से एक है चंडीगढ़ के ऑटो चालक अनिल कुमार, जिन्होंने करीब आठ महीने पहले अपने ऑटो पर पोस्टर लगाए थे, जिस दिन तीन कृषि कानून वापस होंगे इस खुशी में वो दस दिन तक चंडीगढ़ में फ्री ऑटो चलाएंगे, यात्रियों से कोई किराया नहीं लेंगे।
देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पाकिस्तान को जमकर फटकार लगाई है। अपने ताजा बयान में राजनाथ सिंह ने कहा कि पाकिस्तान अपनी हरकतों में सुधार लाए नहीं तो उसे मुंहतोड़ जवाब दिया जाएगा। आपको बता दें कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह उत्तराखंड दौरे पर हैं, जहां उन्होंने देश में सामरिक महत्व को लेकर किए गए कामों के बारे में जानकारी भी साझा की। कृषि कानून के बाद अब नागरिकता अधिनियम को भी वापस लेने की मांग उठने लगी है। प्रमुख मुस्लिम संगठन जमीयत उलेमा ए हिंद ने पी एम मोदी से सी ए ए को वापस लेने का आग्रह किया है। उत्तर प्रदेश के अमरोहा से बसपा सांसद कुंवर दानिश अली ने भी सी ए ए को बिना किसी देरी के निरस्त करने का आह्वान किया है। इंडियाज बेस्ट डांसर के स्टेज पर पहुंचे अभिनेता सुनील शेट्टी बीते दिनों को याद करते हुए काफी भावुक हो गए। सुनील शेट्टी ने अपनी और अपने पिता के संघर्ष के बारे में बताते हुए इमोशनल वो होते दिखाई दिए। सुनील शेट्टी ने बताया कि उनकी जिंदगी में पिता वीरप्पा शेट्टी उनके हीरो हैं। सुनील शेट्टी ने बताया कि जिस तरह की अविश्वसनीय जिंदगी जी है उसे देखते हुए उन्हें गर्व होता है। सुनील शेट्टी बताते हैं कि उनके पिता नौ साल की उम्र में मुंबई आ गए थे। वो मुंबई में साफ सफाई का काम करते थे। भारतीय अधिकारियों द्वारा सुरक्षा संबंधी चिंता जताए जाने के बाद नेपाल तीसरे देशों के लोगों को कुर्था जयनगर रेल मार्ग से भारत आने की अनुमति नहीं देगा। ये जानकारी रेल विभाग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने दी है। काठमांडू पोस्ट की रिपोर्ट के अनुसार विभाग के महानिदेशक दीपक कुमार भट्टाराई ने कहा है कि सीमा पार रेलवे संचालन के लिए मानक संचालन प्रक्रिया को अंतिम रूप देते समय इस पर सहमति बनी थी। पाकिस्तान ने सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव की पाँच सौ बावनवीं जयंती पर आयोजित होने वाले समारोह के लिए पवित्र गुरुद्वारा करतारपुर साहिब आने वाले सिख तीर्थ यात्रियों के लिए दस दिन पहले सूचना देने के प्रावधान में अस्थायी रूप से ढील दी है। इस समय सीमा पर भारत के साथ पारस्परिक रूप से सहमति बनी हुई है। एक मीडिया रिपोर्ट में शुक्रवार को यह जानकारी दी गई है। चीन की स्टार टेनिस खिलाड़ी और भारतीय स्टार सानिया मिर्जा की जोड़ीदार रही पेंग शुआई ने कुछ दिनों पहले चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के पूर्व शीर्ष अधिकारी और पूर्व उप प्रधानमंत्री झांग गाओली पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए थे, जिसके बाद से ही वो लापता है। अमेरिका के उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने राष्ट्रपति का पदभार संभालकर इतिहास रच दिया है। वो एक घंटे में कुछ अधिक समय तक देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी। इससे पहले अमेरिकी इतिहास के सबसे उम्रदराज राष्ट्रपति बाइडेन की शुक्रवार को नियमित जांच की गई। आपको बता दें, बाइडेन नियमित कोलोनोस्कोपी जांच कराने के लिए Walter Reed National Military Medical Center गए और उन्होंने कुछ समय के लिए सत्ता उपराष्ट्रपति कमला हैरिस को सौंप दी थी। दो हज़ार बाईस में बीजिंग में होने वाले विंटर ओलंपिक्स को लेकर अमेरिका के बहिष्कार पर विचार करने वाले बयान को लेकर चीन ने अमेरिका को जमकर लताड़ा है। चीन ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन पर निशाना साधते हुए कहा कि खेलों का राजनीतिकरण करना ओलंपिक भावना का उल्लंघन है और यह सभी एथलीट के हितों को कमजोर करता है। कृषि कानून रद्द करने के फैसले को हरियाणा के सी एम खट्टर ने सही बताया है। उन्होंने कहा कि पी एम मोदी बड़े दिल वाले हैं। पी एम मोदी ने किसानों की बात मानकर बढ़ रहे गतिरोध को खत्म कर दिया है। अब इस संबंध में हरियाणा के गृहमंत्री अनिल विज ने भी ट्वीट कर पी एम मोदी की प्रशंसा की है। इसके साथ ही उन्होंने कांग्रेस और भाजपा में फर्क समझाया है।
एक शोध रिपोर्ट के अनुसार घरेलू इक्विटी में विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों की होल्डिंग का मूल्य सितंबर दो हज़ार इक्कीस को समाप्त तीन महीने में U S D six six seven billion तक पहुंच गया है, जो पिछली तिमाही से तेरह प्रतिशत अधिक है। ये काफी हद तक भारतीय इक्विटी बाजारों के अच्छे प्रदर्शन के साथ साथ तिमाही के उत्तरार्ध में विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों से शुद्ध प्रवाह के कारण था। Institute of banking personnel selection की तरफ से प्रोबेशनरी ऑफिसर के पद पर भर्ती परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी हो गया है। ऐसे में जो उम्मीदवार इस परीक्षा के लिए आवेदन कर रहे हैं वो official website I B P S dot I N पर जाकर एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। मोदी सरकार के कृषि कानून वापस लेने के ऐलान के बाद अब उत्तराखंड में दूसरे बड़े मुद्दों पर आंदोलन कर रहे हैं। आंदोलनकारियों की मांगें तेज हो गई हैं, जिसे दो बड़े मुद्दे चुनाव से पहले सुलझाने की उम्मीद बन गई है। पुरानी पेंशन बहाली और देवस्थानम बोर्ड रद्द करने को लेकर के सबसे बड़े आंदोलन हो रहे हैं। प्रदेश में एक बार फिर भूकंप के झटके ने लोगों के दिल में दहशत पैदा की है। प्रदेश में शुक्रवार को वर्षों के उपरांत मौसम में हुए परिवर्तन के साथ ही देर रात कई जिलों में भूकंप आने की पुष्टि भी हो चुकी है, जहां इस बात का पता चला है कि राजस्थान के जालौर जिले में देर रात दो बजकर छब्बीस मिनट पर भूकंप के झटके महसूस किए गए। रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता चार दशमलव छह मापी गई है। प्रधानमंत्री मोदी द्वारा शुक्रवार को तीनों कृषि कानून वापस लेने के ऐलान के बाद देश में ही नहीं अमेरिका में भी सांसद एंडी लेविन ने इस फैसले का स्वागत किया है। कांग्रेस सदस्य एंडी लेविन ने शुक्रवार को कहा कि यह देखकर खुशी हुई है कि प्रदर्शन के एक साल से भी अधिक समय बाद भारत में तीनों कृषि कानून को निरस्त किया जाएगा। नवजोत सिंह सिद्धू के श्री करतारपुर पहुंचने के लिए स्वागत को लेकर हरजीत ग्रेवाल ने उन पर निशाना साधा है। पाक पहुंचने पर उनका स्वागत होता है और उनका पूरा ध्यान रखा जाता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान से सिद्धू का क्या रिश्ता है ये सबको पता है। इसके साथ ही ये भी कहा कि नवजोत सिद्धू जो भी करते हैं इमरान खान दो दिन बाद वही दोहराते हैं। दिवाली तक गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत राशन कार्ड धारकों को फ्री राशन दिया गया। इस दौरान राशन धारक परिवार के हर सदस्य को पांच किलो चावल और गेहूं दिए गए। वहीं अब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पैंतीस किलो राशन फ्री में देने का ऐलान किया है, जिसके तहत नवंबर से मार्च तक यू पी सरकार फ्री में राशन प्रदान करेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कृषि कानून को वापस लेने के ऐलान के बाद विपक्षी दल तरह तरह की प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। सोशल मीडिया पर भी कई तरह के मीम्स चल रहे हैं। शिवसेना के फायर ब्रांड नेता संजय राउत ने भी इस मामले को लेकर तंज कसा है। शिवसेना के नेता संजय राउत ने ट्वीट में लिखा कि बैल कितना भी अड़ियल क्यों ना हो, किसान अपना खेत जुतवा ही लेता है। जय जवान जय किसान। बॉलीवुड में धमाल मचाने आई फिल्म बंटी और बबली दो कल यानी उन्नीस नवंबर को रिलीज हो गई है। हालांकि फिल्म को कुछ अच्छी प्रतिक्रिया नहीं मिली है। आपको बता दें कि फिल्म में रानी मुखर्जी और सैफ अली खान नजर आए हैं। वैसे तो बंटी और बबली के सीक्वल से मेकर्स को उम्मीद तो बहुत थी, लेकिन सारी उम्मीद पर पानी फिर गया है और फिल्म ने तीन से चार दशमलव पांच करोड़ रुपए की पहले दिन की कमाई की है।
भारत की स्टार बैडमिंटन खिलाड़ी और दो बार के ओलंपिक मेडलिस्ट पीवी सिंधु का इंडोनेशिया मास्टर में सफर सेमीफाइनल में ही खत्म हो गया। इंडोनेशिया मास्टर सुपर सात सौ पचास बैडमिंटन टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में जापान की शीर्ष वरीयता प्राप्त अकाने यामागुची ने मौजूदा वर्ल्ड चैंपियन को सीधे गेम में मात दी है और फाइनल में जगह बनाई है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने शनिवार को भारत में पिछले चौबीस घंटे में दस हजार तीन सौ दो नए मामले आने की बात कही है और दो सौ सड़सठ लोगों की कोविड उन्नीस के कारण इस दौरान जान गई है। इसमें से अकेले केरल की बात करें तो केरल ने कोविड उन्नीस संक्रमण के पांच हजार सात सौ चौवन नए मामले दर्ज किए और उनचास लोगों की जान केरल में गई है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पी चिदम्बरम ने तीन केंद्रीय कृषि कानून को निरस्त किए जाने की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की घोषणा की है और पृष्ठभूमि में शनिवार को आरोप लगाया है कि सिर्फ भाजपा की सरकार में कैबिनेट की मंजूरी के बिना कानून बनाए और निरस्त किए जाते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने शुक्रवार को राष्ट्र के नाम अपने संबोधन में तीनों कृषि कानून को निरस्त करने के निर्णय की घोषणा करते हुए कहा कि संसद के आगामी सत्र में इसके लिए समुचित विधायी उपाय किए जाएंगे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है मोहन रॉय, अमन भाई, रोशन कुमार, प्रेम कुमार, श्यामानंद कुमार, पप्पू कुमार, कुंवर बिशन सिंह, कुंदन कुमार सिन्हा, फुलेंद्र राम, अमित कुमार, इंदिरा कुमार यादव, जयप्रकाश पाल, प्रेम कुमार, राम तीरथ, अमन सिंह। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार कृषि कानून की वापसी के बाद अब किसानों को फायदा होगा या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।